नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Natural Gas MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने ये Natural Gas MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में कौन से प्राइस लेवल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं जो हमारे लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Natural Gas MCX का चार्ट। दोस्तों, यहाँ पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन की हम बात करें, एक गैप अप ओपनिंग मार्केट ने दिखाई। मार्केट बिल्कुल भी आ, उन लेवल्स पे सस्टेन नहीं किया और वहाँ से हमें एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला, जिसमें कंटिन्यूसली मार्केट ने एक सेलिंग दिखाई और उसके बाद से फर्स्ट हाफ के बाद से मार्केट ने एक कंसोलिडेशन में अपने आप को रखा, जिसमें इवनिंग सेशन में भी कोई बहुत ज़्यादा मूवमेंट हमें देखने को नहीं मिली। बहुत ही छोटी रेंज में मार्केट ट्रेड करता रहा, थोड़ी सी रिकवरी आई, फिर मार्केट में थोड़ी सेलिंग, और जो इसकी क्लोजिंग थी वो उसी कंसोलिडेशन पार्ट के बीच में हो गई। बहुत ही छोटी रेंज में मार्केट ट्रेड करता रहा। जो अब इसे इस तरीके से हम देख सकते हैं कि जो मार्केट का जो आ, आ, जो ट्रेड था, एक्चुअल जो ट्रेडिंग थी, वो आ, जो मॉर्निंग सेशन था उसी में मार्केट ने ख़त्म कर दी। आ, ऐसा बल्कि जो जनरली हम ऑब्जर्व करते हैं Natural Gas के प्राइसेस में, ट्रेडिंग में, वो बिल्कुल इसका उल्टा होता है। मॉर्निंग सेशन में हम देखते हैं कि मार्केट एक बहुत ही छोटी रेंज में ट्रेड करता है और इवनिंग सेशन में वो रेंज थोड़ी सी अब हमें एक बड़ी रेंज हमें देखने को मिलती है। फिर मार्केट थोड़ा रिएक्ट करना शुरू करता है एक ट्रेंड को लेके, पर यहाँ पर थोड़ा सा एक उल्टा हमें नज़र आया। ठीक है, थोड़ा सा अब इसमें जिस तरीके का ट्रेंड ये देखने को हमें मिला है, इसमें सिर्फ एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट हमारे सामने आ रही है वो ये कि गिर रहा है मार्केट और उसके बाद इस प्राइस रेंज में एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसे मिल रहा है। 203 पॉइंट समथिंग का इसने कोई लो टच करा है, एट ज़ीरो का मेरे ख्याल से, और ऊपर में अगर हम रेंज की बात करें तो साढ़े छः रुपये की एक रेंज हम समझ सकते हैं। तो इन्हीं तीन रुपये के बीच में इसकी ट्रेडिंग चलती रही है पूरे टाइम। ठीक है, थोड़ा सा और आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है। यहाँ से मार्केट में एक सेलिंग, ये स्ट्रेंथ, गैप अप ओपनिंग, ऊपर के प्राइसेस काफ़ी अच्छे से होल्ड करने की कोशिश करी पर सस्टेन नहीं कर पाया मार्केट। यहाँ से सेलिंग, फिर करेक्शन जो थी वो अभी तक कंटिन्यू है और ये उस प्राइस पे अभी जिसके बाद इसमें कुछ रिवर्सल के हम चांसेस एक्सपेक्ट करेंगे, उससे थोड़ा सा ऊपर ही है। देखिए बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, जो रिवर्सल का प्राइस लेवल होता है उसके ऊपर अगर मार्केट सस्टेन कर, कर रहा है और देखिए, ये मान लेते हैं कि सपोर्ट लेवल है, मार्केट यहाँ से गिरता हुआ आ रहा है, यहाँ कंसोलिडेट कर रहा है, थोड़ा सा भी टर्न अगर ये ऊपर के ऊपर को दिखाएगा तो चांसेस ऊपर के काफ़ी ज़्यादा बन सकते हैं, जिसमें इसने जो यहाँ पर जो भी लोड टच किया होगा इसका आप स्टॉप लॉस मेंटेन करके आप पोजीशन को आ, उस सपोर्ट के ऊपर कंटिन्यू रख सकते हैं। जिस जहाँ पर यहाँ हम बात करें तो मैंने 201 का आपको एक स्टॉप लॉस लेवल बताया था कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग इसमें ये प्राइस लेवल है, इसके इसका ब्रेक करना Natural Gas के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रहेगा। नीचे आया, कंसोलिडेशन चलता रहा है, ना बाइंग ना सेलिंग कुछ नहीं। यहाँ के बाद अगर मार्केट ने थोड़ा सा भी मूव अगर ऊपर को दिखाना शुरू किया तो इसे आप एक बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस लेवल मान के आप अपनी पोजीशन को लॉन्ग पोजीशन में कंटिन्यू कर सकते हैं। 201 अगर ब्रेक हो जाएगा और इसके नीचे अगर थोड़ा सा भी मार्केट सस्टेन करने लगेगा तो वो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी होगी कि आप सेलिंग की पोजीशन को आने वाले कुछ दिन तक कैरी करके चल सकते हैं। पर उसमें भी यही चीज़ रहेगी कि 201 आपने जहाँ पर बेचा है पहले दिन उसके नीचे मार्केट का क्लोज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 201 के नीचे मार्केट क्लोज हो रहा है, अपनी पोजीशन को कैरी कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके ऊपर अगर मार्केट क्लोज हुआ और आप पोजीशन कैरी कर रहे हैं तो वो ज़रूर आपके लिए एक गलत साइन रहेगा ट्रेडिंग का। ठीक है, थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर मार्केट में selling, consolidation, upside movement, consolidation, upside movement, थोड़ी करेक्शन, फिर एक स्ट्रॉन्ग अपसाइड, वहाँ से मार्केट करेक्ट होता हुआ यहाँ पर आया। यहाँ पर इसे अगर सपोर्ट मिलता है और मार्केट ऊपर को टर्न करता है, कौन से लेवल्स हैं उनकी भी हम बात करेंगे और कितने स्ट्रॉन्ग हैं उन लेवल्स में, कितनी स्ट्रेंथ हमें नज़र आ रही है उस पर भी हम बात करेंगे। टर्न कर रहा है मार्केट, सपोर्ट मिल रहा है, चार्ट्स पे आपको नज़र आ रहा है। देखिए मुझे नहीं पता कि कितने ट्रेडर्स, कितने व्यूअर्स जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो चार्ट्स भी आ, देखने की कोशिश करते हैं। आपको देखने चाहिए कुछ ना कुछ आपको मान ले अगर एक परसेंट भी आपकी ट्रेडिंग में कुछ हेल्प मिल रही है तो वही आपके लिए काफ़ी ज़्यादा, पता नहीं शायद आपका उस ट्रेड में दस हज़ार का लॉस होने वाला हो और वो वहाँ पर आपने सिर्फ हज़ार रुपये का लॉस किया और आप निकल गए। हो सकता है कि आप प्रॉफिट में निकल गए और वहाँ पर आपकी जो सिचुएशन थी वो लॉस में कन्वर्ट हो जाती। तो इसलिए चार्ट में अगर आपको एक परसेंट भी हेल्प मिलती है तो आप उसे ज़रूर देखा कीजिए, काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। यहाँ इस चीज़ की कंसोलिडेशन जो हो रही है ये मैं देख रहा हूँ, आप वीडियो देख रहे हैं उसमें देख रहे हैं, अगर आप खुद भी देख रहे होंगे तो वो एक अच्छी चीज़ होगी आपके लिए, एक पॉजिटिव साइन रहेगा आपकी ट्रेडिंग के लिए। ठीक है, थोड़ा सा और आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या ट्रेंड अभी हमें नज़र आ रहा है। मार्केट में करेक्शन, सेलिंग और सेलिंग, फिर यहाँ से थोड़ा अपसाइड ट्रेंड, और इसके बाद ये सेलिंग हमें नज़र आ रही है। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे अभी मार्केट ट्रेड कर रहा है 205 अपने बहुत मेजर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल से थोड़ा सा ऊपर, यहाँ से थोड़ा सा भी टर्न आने की कोशिश करेगा अगर मार्केट, तो चांसेस ये रहेंगे कि वापस एक फ्रेश हाई बनाने की कोशिश कर सकता है। लेवल्स पे भी अभी बात करेंगे, एक बार डेली चार्ट्स पे और देख लेते हैं कि क्या ट्रेंड अभी हमें नज़र आ रहा है। यहाँ अगर हम देखें तो मार्केट में धीरे धीरे एक कंसोलिडेशन पार्ट में गया, उसके बाद स्ट्रेंथ, सेलिंग, फिर एक स्ट्रॉन्ग अपसाइड मूवमेंट, वहाँ से करेक्शन, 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 यहाँ से अपसाइड मूवमेंट स्टार्ट हुई। और अभी फ़िलहाल दो तीन ट्रेडिंग सेशन में हमने जिस तरीके का एक ट्रेंड देखा है, मार्केट ने जो क्लोजिंग दिखाई है, ये ग्रीन कैंडल की मैं बात कर रहा हूँ, इस कैंडल की, इसने 216 के ऊपर क्लोजिंग नहीं दी, वो ही एक सबसे थोड़ा सा डाउटफुल कि उसके ऊपर अगर क्लोजिंग हो जाती तो बहुत सी चीज़ें और ज़्यादा हम बेटर तरीके से एनालाइज कर लेते। फ़िलहाल जो इसमें सेलिंग आ रही है, या तो अगर 201 ब्रेक होता है तो बहुत ही मेजर करेक्शन हमें चार्ट्स पे देखने को मिल सकती है। अगर नहीं होता तो चांसेस पूरे पूरे ये हैं कि मार्केट अपनी स्ट्रेंथ को कंटिन्यू रखेगा। करेक्शन ज़रूर आई है, डाउन साइड के मतलब एक रिवर्सल के साइन अभी हमें देखने को नहीं मिले। करेक्शन है, सपोर्ट पे है, यहाँ से टर्न अगर मार्केट लेता है तो अब अब कौन से लेवल्स हैं उसके लिए हम चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे और वहाँ हम डिस्कस करते हैं उन लेवल्स को जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। दोस्तों एक घंटे से भी ज़्यादा अच्छा रहेगा पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम। यहाँ पर आ, पहली चीज़ की ओपनिंग मैटर करेगी, ओपनिंग कहाँ पर होती है। अगर फ्लैट टू पॉजिटिव ओपनिंग हो जाती है यहाँ कहीं के आसपास, और तो आपके लिए थोड़ा मार्केट में एंट्री लेना काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाएगा। सबसे पहला प्राइस 207.60, ये ब्रेक करके या फिर फ्लैट ओपनिंग होती है और यहाँ से मार्केट इस प्राइस को अगर ब्रेक करता है, ये मेरे ख्याल से यहाँ कहीं होगा, 207.60 को अगर ब्रेक करता है तो आपको एक एंट्री ले लेनी चाहिए Natural Gas के प्राइस में लॉन्ग पोजीशन के लिए, जिसमें आपका स्टॉप लॉस जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन का जो लो लगा है 203.80 जो भी लगा होगा, उसे आप अपना स्टॉप लॉस लगा के आप पोजीशन को छोड़ देंगे। अगर मार्केट इसी तरीके से मूव करता है तो प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आ सकता है। रिस्क जो है वो इन तीन चार रुपये का आपका रह सकता है, ठीक है। और ऊपर मार्केट जाता है, जो नेक्स्ट इसमें जो लेवल रहेगा वो वही लेवल रहेगा जो मैंने आपको अपने लास्ट वीडियो में बताया था आ, कल के वीडियो में, 214.60।
इससे और सात रुपये ऊपर। ये प्राइस भी ब्रेक हो जाता है तो ये इस चीज़ की भी कंफर्म हो जाएगी, कंफर्मेशन रहेगी मार्केट में कि इसने अपने इस सपोर्ट को बहुत स्ट्रांगली कंसिडर किया है और जो टर्न लिया है उसमें फिर एक फ्रेश हाई बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाएंगे। तो टू ज़ीरो वो two one four point six zero ये एक अपसाइड में लेवल रहेगा जो अगर ब्रेक होता है तो बहुत ज़्यादा हमें अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। नीचे में 201 के नीचे अगर मार्केट सस्टेन कर जाता है, देखिए स्टॉप लॉस लेवल कल का लो ही रहेगा। 201 के नीचे अगर मार्केट थोड़ा सा सस्टेन करने की कोशिश करता है तो शॉर्ट सेलिंग की के ट्रेड्स हमारे सामने आने लग जाएंगे, ठीक है। वहाँ पर हम बाइंग को अवॉइड करेंगे, शॉर्ट सेलिंग के ट्रेड लेना शुरू कर देंगे। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो हमारे लिए आने वाले सेशन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। और उसके बाद एक चीज़ पे फिर भी हम नज़र बनाए रखेंगे, जो क्लोजिंग होगी वो अब फाइनली 216 के ऊपर हो रही है या नहीं हो रही। सबसे जो हाईएस्ट क्लोजिंग अभी तक रही है वो है 215.90, ठीक है, इससे 10 पैसे नीचे। तो इसीलिए थोड़ा सा पॉजिटिव होकर हम चल रहे हैं कि मार्केट में जो स्ट्रेंथ है वो वापस आ सकती है। तो ये था मेरा Natural Gas MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हो सके तो मेरे चैनल को ज्वाइन भी करें। धन्यवाद।